इस वीडियो में बात करने वाला हूँ Spider-Man No Way Home के नए टीजर के बारे में तो Spider-Man No Way Home का टीजर कल Sony Pictures Argentina ने रिलीज किया था और उसके बाद उस टीजर को गलीट भी कर दिया तो Sony Pictures Argentina ने एक Title Revel Promo रिलीज किया था Spider-Man No Way Home से रिलेटेड जहां पर वो थोड़ा सा गलीच हो रहा था तो उनके प्रोमो डिलीट करने के बाद कुछ गंटों बाद ही उन्होंने वापस से उस टीजर को अपलोट किया इसके अलावर Sony Pictures Brazil ने भी Spider-Man No Way Home से रिलेटेड एक प्रोमो वीड़ रिलीज किया जिसका टाइटल कार्ड भी वैसे ही सिमलर गलीच हो रहा था तो अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि आखिर Sony Pictures Argentina ने और Sony Pictures Brazil ने पहले प्रोमो डालके उससे गलीट क्यों किया और अगर गलीट कर दिया तो उसे वापस से अपलोट क्यों किया क्लिरली Sony Pictures वाले या तो फैंस को ट्रोल कर रहा है या तो वो हाइप क्रेट करना साते हैं स्पाडर मन नोवी होम को लेके और क्लिरली काफ़े आदा हाइप है इस मूवी का इंटरनेट पे या फिर जुलाई का फर्स्ट विक में आ सकता है तो क्योंकि Sony Pictures अर्जेंटीना ने और Sony Pictures ब्राजिल ने अपने YouTube चैनल्स अपने Instagram सैंडल्स अपने Twitter हैंडल्स सब जगह ये प्रोमोज रिलीस किया हैं कासा हो सकता है कि हमें पिछले live stream में explain किया है तो अगर आपने वह live stream नहीं देखिया है तो आप i button पर जाके उस live stream को देख सकते हो जहां पर मैंने आपको पूरे situation को समझाया था बाकि जो एक glitch effect है जो हमें इन teasers और प्रोमोज देखने को मिला है ऐसा ही similar glitch effect हमें Spider-Man Into The Spider-Verse movie में देखने को मिला था इसलिए भी लोग ये speculate कर रहे हैं कैसा हो सकता है कि Spider-Man No Way Home एक Spider-Verse की movie हो जिसको की अब एक official confirmation मिल गया है बाकि आपको ये teasers कैसे लगे ये बात मुझे आप comments बताओ बाकि आप कितना दाएक साचाट हो Spider-Man No Way Home का टीजर को देखने के लिए ये बात मुझे आप comments बताओ बाकि कल लोगील की episode 2 आने वाला है तो उस episode से related काफे सारे वीडियोज और काफे सारे live stream अब कल मिलने वाले हैं तो आप सारे live streams को जरू जान करना और सारे वीडियोज को जरू देखना बाकि अगर आपको ये वीडोः प district पर लाइक करना ना भुले और अगर आमेरे चैनल पे पहली बार आयते तो चैनल को सस्क्राइब करके बला खंद आवान आवले तेकि जब भी मैं आसे इंट्रेसिंग व्रूस बनाओ तो आपको नोटिफिकास में मिल सके and as always, thanks for watching और आपको यूजए आपको ऑले तो आपको नहींगान।